नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। सबसे पहले तो आप सभी दर्शकों को नवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएं और माता रानी आपके जीवन में शत्रुओं की बाधाओं को शांत करे या फिर नाश करे और आपके जीवन में ढेर सारी खुशियां लेकर आए। तो चलिए जानते हैं आखिर नवरात्र में कौन से प्रयोग किए जाएं कि माता रानी प्रसन्न हो। नवरात्र के दौरान पूजा पाठ में विभिन्न तरह की पूजन सामग्रियों का इस्तेमाल किया जाता है और जब वैसे तो साल में दो बार नवरात्र आते हैं, चैत्र माह में और शारदीय नवरात्र यानी ये आश्विन मास में मनाई जाती है। तो इस दौरान माँ के नौ स्वरूपों की नौ दिनों में पूजा आराधना की जाती है और इन नौ दिनों में ही किसी भी दिन विशेष प्रयोग कर लें तो इससे आपके जीवन के तमाम परेशानियों का अंत हो सकता है। नवरात्रि के दौरान लौंग से जुड़े हुए टोटके भी किए जाते हैं और इसके पीछे ये मान्यता है कि ऐसा करने से धन, वैभव, सुख, सौभाग्य की प्राप्ति होती है और लौंग से किए जाने वाले टोटके कई प्रकार के जीवन में सुखों को बढ़ा देते हैं। तो नवरात्रि में लौंग से जुड़े हुए ये टोटके आपके किस्मत को कैसे बेहतर कर सकते हैं, आज हम आपके साथ यही साझा करेंगे। देखिए, जिस लौंग को आप यूज कीजिएगा बिल्कुल साबुत होनी चाहिए, टूटी फूटी हुई ना हो, सुंदर सा देखकर, बड़ा बड़ा सुंदर सा देखकर लीजिएगा और पुराना नहीं लीजिएगा, बिल्कुल फ्रेश लीजिएगा, क्योंकि जैसी भक्ति होगी, भावना होगी, वैसा ही फल मिलेगा। अब धन की समस्या हर किसी को परेशान करती है। जिसके पास धन है वो चाहता है और हो जाए, और जिसके पास नहीं है वो तो चाहता ही है माँ लक्ष्मी आ जाए। तब ऐसे में अगर धन की स्थिति बहुत गड़बड़ हो, तब नवरात्र के दिनों में जब शाम में आप माँ की आरती करते हैं, पूजा करते हैं, दीपक जलाते हैं, तब एक छोटा सा काम कीजिए। आप कपूर जलाकर ही पूरे घर में दिखाइए, आरती कीजिए माँ की। और जब आप कपूर जलाइएगा, नौ दिनों तक लगातार ऐसा कीजिए, या आपके पास अभी जितने ही दिन बचे हैं उतने दिन कर लें, तो कपूर में दो लौंग डाल दें और फिर इसके ही इसी से आरती करें। ज्योतिष कहता है कि ऐसा करने से धन संबंधी परेशानी दूर हो जाती है, बिगड़े हुए काम बनने लगते हैं और जीवन के सारे कष्ट दूर हो जाते हैं। तो लौंग का ये प्रयोग अगर आप नियमित रूप से नवरात्र के नौ दिनों तक करें या एक भी दिन कर लें तो बहुत सारी मुश्किलें आसान हो जाएगी। वैसे अगर आप घी कपूर नहीं जलाते मान लेते हैं, ऐसे कपूर ही जलाना चाहिए, अगर नहीं जलाते तो घी का ही दिया बाती करते होंगे।
तो जब दीपक जलाएं तो घी में लाल धागे की बाती डालिएगा और उसमें दो लौंग डालकर ही आपको दिया बाती करना है। वैसे ये प्रयोग सुबह भी कर सकते हैं, शाम में भी कर सकते हैं। कई बार क्या होता है, आपके बहुत सारे ऐसे कार्य हैं जो बिगड़ गए हैं, बन ही नहीं रहे हैं। बहुत सारे रिश्ते बिगड़ जाते हैं, बहुत बार नौकरी व्यवसाय में परेशानी आ जाती है, बहुत बार जीवन में बहुत सारी उलझनें होती है जो आप ना किसी से कह सकते हैं, ना ही उन चीज़ वो चीज़ आपसे जरिए बेहतर हो पा रही है। तब ऐसे में एक छोटा सा काम करें कि बिगड़े हुए काम ही बन जाए। नवरात्र में किसी भी दिन करना है, लेकिन ये प्रयोग लगातार तीन दिन करना होगा। इस प्रयोग का यही शर्त है। तो तीन दिन तक लगातार एक छोटा सा काम करें। पान का पत्ता आपको मार्केट में मिल जाएगा, बिल्कुल साबुत पान का पत्ता। आप चाहें तो एक ही दिन में तीनों खरीद कर ले आइए, संभाल के रखिए और एक एक करके यूज कीजिएगा। तो एक पान का पत्ता ले आए, ले लें। अब पान के पत्ते का डंठल हटा दें, उसको धोकर साफ कर लें। अब पत्ते पर चिकने जो भाग है, चिकना साइड, उसके ऊपर दो लौंग रखिए। दोनों हाथों से उठाकर माँ दुर्गा के चरणों में रख दें। ये प्रयोग आप अपने घर में ही कीजिए, मंदिर जाने की आवश्यकता नहीं है। जितने भी हम प्रयोग बताते हैं आप अपने घर में कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये जो आपने पान के पत्ते पर लौंग माता रानी के चरणों में रखी, माँ से प्रार्थना कीजिए कि आपके जब जीवन के बिगड़े हुए काम बन जाए। तो क्या होगा, बाद में इसको आप प्रसाद के रूप में पान का पत्ता, लौंग आप खा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। माँ की कृपा से आपके तमाम बिगड़े कार्य बन जाएंगे। कई बार क्या होता है, आपके घर में बच्चे बड़े हो रहे हैं, विवाह नहीं हो पा रहा है, लड़की है लड़का है, शादी नहीं हो पा रहा। अब ऐसे में शादी विवाह में अगर बहुत अड़चने आए, आपको लगे कि उम्र कुछ ज़्यादा ही हो गया है, नहीं हो पा रहा है विवाह, तब भी ये प्रयोग कर सकते हैं। क्या करेंगे, नवरात्रि में किसी भी दिन एक छोटा सा काम करें। आपकी उम्र जितनी है उतने ही लौंग ले लें। याद रखिए, जितनी आपकी उम्र है उतना ही लौंग ले लें। अब सभी लौंग को एक जगह रखें, बिल्कुल साबुत खूबसूरत सा देख के लौंग लेना है। अब लाल धागे के सहारे एक एक करके बांधें और बांधते समय माँ दुर्गा के मंत्र का जप कर सकते हैं। ओम दुंग दुर्गा नमः, कोई भी मंत्र जप कर लें। इसके बाद उसको माला की तरह बना लें। अगर आप लड़की हैं तो माता रानी के गले में पहना दें, अगर आप लड़का हैं तो उनके चरणों में रख दें। छः महीने के अंदर या तो रिश्ते आने लगेंगे या रिश्ते तय हो जाएंगे। बाद में इसको हटाकर आप यहीं मिट्टी में दबा दीजिएगा या किसी बहते हुए नदी वगैरह में डाल दीजिएगा। तो लौंग का ये प्रयोग दुर्भाग्य को दूर करता है, जीवन के आने वाली तमाम परेशानियों को भी दूर करता है। अब हम एक खास प्रयोग बताएंगे।
नवरात्र में नौ दिनों तक लगातार आप दो लौंग माता रानी को अर्पित करें और क्रमशः जैसे कि आपने आज अर्पित किया तो कल उठाकर प्रसाद के रूप में खा लें, परसों अर्पित कल किया तो परसों उठा लें। ये जो लौंग है ना, अगर आप लगातार प्रयोग करते हैं, माँ दुर्गा को अर्पित करने के बाद प्रसाद के रूप में खाते हैं, तो शत्रु विरोधी चाहकर भी कुछ कभी नहीं आपका बिगाड़ पाएंगे। और इस समय में एक छोटा सा प्रयोग किया जाता है, आप किसी भी दिन दो लौंग लाल कपड़े पर रखकर माँ दुर्गा को अर्पित कर दीजिएगा और फिर इस लौंग को अगले दिन उस कपड़े के साथ ही उठाइए और उसमें बांध कर धन के स्थान पर रख दें। किसी की बुरी दृष्टि हाय नहीं लगेगी आपके धन को और आप खूब पैसा कमाएंगे। नवरात्र के दिनों में वैसे तो लौंग के और भी बहुत सारे प्रयोग किए जाते हैं, लेकिन आज हम एक छोटा सा प्रयोग और आपके साथ शेयर करेंगे। देखिए, कई बार होता क्या है, जीवन में कष्ट बढ़ जाते हैं, कई बार राहु केतु की समस्या भी परेशान करती है। अब आप चाहते हैं कि राहु केतु शांत हो जाए, तो इस नवरात्र के दिनों में, चूँकि आपको तो पता होगा माँ दुर्गा के मंदिर में शिव जी, ब्रह्मा, विष्णु, महेश यानी कि तीनों ही रहते हैं, तो यकीन मानिए अगर आप एक छोटा सा प्रयोग कर लेते हैं तो राहु केतु की समस्या से मुक्ति पा जाएंगे। क्या करेंगे? देखिए, किसी भी दिन आप दो लौंग लेकर शिव जी के पास जाइए, शिव जी के मंदिर में, याद रखिए घर में नहीं करना है, मंदिर में शिवलिंग के ऊपर दो लौंग अर्पित कर दें। यकीन मानिए राहु केतु शांत हो जाएगा। जीवन में जो आकस्मिक बाधाएं हैं, समस्याएं हैं, उनसे आपको छुटकारा मिल जाएगा। अब हम आपको एक खास प्रयोग बताएंगे जो आपके जीवन के शत्रुओं से आपकी रक्षा करेगा। शत्रु चाहकर भी आपका बाल नहीं बांका कर पाएंगे, क्योंकि जब हम माँ दुर्गा के शरण में आ जाते हैं ना, तो शत्रु विरोधी वैसे भी खुद ब खुद ही समाप्त हो जाते हैं, लेकिन अगर विशेष प्रयोग कर लें तो माता रानी का आशीर्वाद भी मिल जाता है। कई बार जीवन में शत्रु विरोधी बहुत परेशान करते हैं, तब माँ के सप्तम पूजा, जब सातवां नवरात्रा होता है ना, माँ कालरात्रि की जब हम पूजा करते हैं उस दिन ये प्रयोग कीजिएगा तो आपको ज़्यादा अच्छे फल मिलेंगे, क्योंकि माँ कालरात्रि दुश्मनों का संहार करती हैं। अब वैसे तो आप नवरात्र में किसी भी दिन कर सकते हैं, लेकिन ध्यान में रखिएगा। तो चलिए जानते हैं क्या करेंगे। सबसे पहले तो आप शत्रु विरोधी को शांत करने के लिए माँ के सामने एक दिया जलाएं, घी का दिया होगा, लाल धागे की बाती होगी और दो लौंग डाल दीजिएगा। माता रानी को गुड़ का भोग लगा लें। अब शत्रु विरोधी से मुक्ति पाने के लिए विशेष प्रयोग करें। माता रानी के पास स्नान वगैरह करके लाल रंग का कोई भी वस्त्र धारण कर लें, नहीं कुछ तो एक आप तौलिया ही रख लें, रुमाल रख लें, दुपट्टा रख लें, जो भी आपके पास है। अब इसके बाद माता रानी के सामने बैठ जाइए।
और एक मंत्र है, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। इस मंत्र को एक बार बोलिए, एक लौंग माँ को अर्पित कीजिए, फिर बोलिए, फिर एक लौंग अर्पित कीजिए। इस तरह से 108 लौंग माता रानी को अर्पित करना है। यानी पहले से आप 108 लौंग गिन के रख लीजिए और मंत्र बोलते जाइए, चढ़ाते जाइए। जब सारा लौंग आप चढ़ा दे माता रानी को, फिर माँ से प्रार्थना करें। इसके बाद
लौंग माता रानी को अर्पित कर दें। इसके बाद सबको इकट्ठा करके उसको जला दें। कैसे जलाना है, जैसे भी जलाइए, जला दीजिए, शत्रु विरोधी शांत। अब एक छोटा सा प्रयोग, कई बार क्या होता है, लंबे समय से कोई मनोरथ पूरी ही नहीं हुई है, तब उस मनोकामना को पूरा करने के लिए एक पान का पत्ता ले लें, चिकना साइड नीचे की ओर कर दें, रूखा साइड ऊपर करें। अब उस पर दो लौंग रखें, दोनों हाथों से बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें। ना मिले बहता जल तो पीपल के नीचे रख दें, आपके समस्याएं समाप्त। धन्यवाद।
बढ़ता जाएगा, शत्रु शांत हो जाएगा। हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव। धन्यवाद।